हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सभी का Sankalp CSE चैनल पर। और CSAT 2022 का क्वेश्चन नंबर 37 आज डिस्कस करते हैं। इसमें पूछ रहा है consider the question statements given below in respect of two three cities, है ना, and P Q and R. तो स्टेटमेंट और क्वेश्चन का सवाल है, फिर से प्रीवियस क्वेश्चन जैसा। इसमें पूछ रहा है how far is city P from Q, P से क्यू का कितना दूरी है, and Q is 18 kilometre from city R and P is 43 kilometre from city R. तो दोनों स्टेटमेंट चाहिए ही पी क्यू का डिस्टेंस निकालने के लिए, है ना, क्योंकि ये इनडायरेक्ट रिलेशन टाइप से है। तो बताइए इसमें से स्टेटमेंट्स कौन सा सही होगा ए बी सी डी में से, और आंसर कमेंट करें। मेरे प्रीवियस वीडियोस देखने के लिए आप चैनल पर जा सकते हैं, ऊपर आई बटन पर लिंक आ रहा होगा। चलिए तो देखते हैं क्या कि स्टेटमेंट वन क्या कह रहा है कि क्यू इज़ यहाँ से 18 किलोमीटर का दूरी है आर क्यू और आर सिटी के बीच में 18 किलोमीटर का, और पी से आर का डिस्टेंस ये है 43 किलोमीटर का, है ना, लेकिन कोई डायरेक्शन नहीं बताया है। तो पी से आर 43 इधर भी हो सकता है, पी से आर 43 इधर भी किलोमीटर हो सकता है, इधर भी हो सकता है और इधर साइड भी हो सकता है ना। पी से आर का डिस्टेंस are यहाँ पे है तो 43, तो पी से क्यू का बीच का डिस्टेंस को हम लोग एग्जैक्ट नहीं बता पाएंगे, है ना, ये घटाना होगा या इधर से ऐसे परपेंडिकुलर निकालना पड़ेगा। अगर डायरेक्शन के हिसाब से बेस्ड है तो हम लोग इसका जवाब नहीं दे पाएंगे एग्जैक्ट। तो statement both statement one and two are not sufficient to answer the question, option D इसका सही हो जाएगा। काफ़ी आसान सवाल था और ऐसे ही सवाल कुछ कुछ पूछते हैं, सो प्रैक्टिस करते रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भी ज़रूर शेयर करें।